Hello friends, welcome to ExamTak. तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के सामने एक खबर लेकर के आया हूं जो काफ़ी पुरानी है, लेकिन आप लोगों के अतिथि शिक्षकों को से रिलेटेड है। फ्रेंड्स, अपने ही पहले मध्य प्रदेश के दो भाग हुआ करते थे, मतलब एक ही हुआ करता था मध्य प्रदेश, लेकिन अब मध्य प्रदेश के दो भाग बन चुके हैं। तो सबसे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, सही और ऑथेंटिक जानकारी चाहते हैं, बिना किसी देरी के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिए। तो फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश के दो भाग हुआ करते थे, करते हैं अभी। पहले मध्य प्रदेश एक था फ्रेंड्स, तो अब मध्य प्रदेश से एक नवंबर मतलब दो हज़ार में, दो हज़ार सन दो हज़ार में मध्य प्रदेश से अलग होकर के छत्तीसगढ़ बना। तो छत्तीसगढ़ में अतिथि शिक्षकों के लिए क्या किया गया मैं आपको वो बताना जा रहा हूँ। वैसे मैक्सिमम लोगों को पता होगा, लेकिन मैं ये जानकारी क्यों आपको बताना जा रहा हूँ वो सबसे पहले समझा दूँ। देखिए, ये इसलिए बताने जा रहा हूँ कि मध्य प्रदेश में अगर हाई कोर्ट में पूछा जाए कि क्या हो सकता है, तो इस आदेश का हवाला दे करके छत्तीसगढ़ के अतिथि शिक्षकों को परमानेंट किया जा सकता है। मतलब ऐसा आदेश से आप, इस आदेश से मेरे बताने का मतलब यही है कि इस आदेश के तहत मध्य प्रदेश में भी अतिथि शिक्षकों का पद स्थायी किया जा सकता है। तो छत्तीसगढ़ सरकार अतिथि शिक्षकों को नियमित नियमितीकरण की ओर बढ़ रही है। क्या मध्य प्रदेश सरकार ऐसा कर सकती है? नहीं। इसके बारे में छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ शासन स्कूल शिक्षा विभाग मंत्रालय रायपुर का है। नया रायपुर अटल नगर 16 मार्च 2022। संचालक लोक शिक्षण संचालनालय इंद्रावती भवन नया रायपुर अटल नगर। अतिथि शिक्षकों के संबंध में वर्ष 2018 में नई सरकार गठन के पश्चात आउटसोर्सिंग समाप्त करने का निर्णय लिया गया है। विद्यालय में प्राथमिकता से अतिथि शिक्षकों के रूप में कार्य किया जाता है। काफ़ी समय से अतिथि शिक्षक विभाग में सम्मिलन की मांग करते रहे हैं। अतः शासन द्वारा निर्णय लिया गया है कि वर्तमान में जहां पर अतिथि शिक्षक पदस्थ है वहां किसी नियमित शिक्षक की सीधी भर्ती, पदोन्नति एवं स्थानांतरण की से पदस्थापना आगामी आदेश तक न की जाए। यानी कि अब वहां पर ये पद को भी भरा हुआ मान लिया गया है, यानी कि इनको किसी भी तरीके से निकाला नहीं जाएगा। ये वहाँ पर किया गया है। 16 मार्च का आदेश था। आरपी वर्मा अपर सचिव छत्तीसगढ़ शासन स्कूल शिक्षा विभाग। तो वहाँ पर ऐसा इस मतलब अतिथि शिक्षकों के लिए ये किया गया है। इसी हवाला दे करके मध्य प्रदेश में भी ऐसा जल्द ही मतलब आदेश निकल सकता है अगर आप लोगों की मांग उठाई जाएगी। तो मांग उठाने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, इस आदेश को या इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। शेयर करने के बाद अपने मित्रों तक ज़्यादा से ज़्यादा पहुंचाइए, क्योंकि ये वीडियो सीएम तक जाना चाहिए, क्योंकि उनको थोड़ा शर्म तो आए कि मतलब इस टाइप का आदेश जब दूसरे राज्य में हो सकता तो यहाँ क्यों नहीं। और चुनाव है, ज़रूर आपकी मांग हो सकती है, तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा फैलाने की कोशिश कीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं, सही और ऑथेंटिक जानकारी चाहते हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।